अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम एक दिलचस्प मेंढक के हवाले से जानते हैं, यानी flying frog. तो भाई देखो, इसको flying frog भी कहा जाता है, parachute frog और GLIDING FROG भी। अब इसको कौन सा नाम सूट करता है ये आप वीडियो के आखिर में जान जाओगे। तो फिर सबसे पहले शुरू करते हैं हम फिजिकल अपीयरेंस से। इसकी फिजिकल अपीयरेंस में इसका जो एवरेज साइज़ होता है वो चार इंच तक होता है, लेकिन जो फीमेल का साइज़ है वो मेल से थोड़ा सा बड़ा होता है। अब जैसा कि अगर आप गौर से देखो, वैसे तो ये ब्राइट कलर का होता है और वो ग्रीन कलर ही होता है ज़्यादातर, लेकिन थोड़ा बहुत आपको येलो भी मिल जाएगा। अब इसके जो पंजे होते हैं ना वो दूसरे फ्रॉग जो होते हैं मेंढक उनसे ज़रा अलग ही होते हैं, लेकिन ये हम आगे चल के ज़रा बात करते हैं। अगर हम इनकी हैबिटाट देखें तो भाई ये ज़्यादातर rainforest में पाए जाते हैं, गीली जगहों पर और गर्म जगहों पर, और ये आर्बोरियल होते हैं ज़्यादातर। आर्बोरियल ऐसे एनिमल होते हैं जो कि अपनी ज़िंदगी का ज़्यादा हिस्सा दरख्तों के ऊपर गुजारते हैं। अब ये भी असल में दरख्तों पर ही ज़्यादातर रहता है। दरख्तों पर रहने का मतलब ये होता है कि जो ब्रांचेज होती हैं, टहनियाँ, ये उन पर रहते हैं। अब ये किन कंट्रीज़ में पाया जाता है? तो भाई ये Malaysia, Thailand, China, Indonesia, Brunei के इन कंट्रीज़ में पाया जाता है। लेकिन आप ये भी जान लो कि ये फ्रॉग है, ये टोड नहीं है। टोड और फ्रॉग में ज़रा फ़र्क होता है, होते दोनों मेंढक ही है, लेकिन इसकी बात हम फिर किसी वीडियो में करेंगे। खैर, जैसा कि अब आपको इंतजार है इसके उड़ने का, तो भाई ज़रा गौर से सुनो। इसके जो पंजे होते हैं वो ज़रा वेब शेप के होते हैं। मतलब कहने का ये है कि इसकी जो उंगलियां हैं ना उसके दरमियान एक मेम्ब्रेन होती है। अब मेम्ब्रेन का मतलब होता है एक झिल्ली होती है जो कि असल में पैराशूट के तौर पर काम करती है। अब जैसा कि मैंने शुरू में आपसे ये कहा कि ये rainforest में रहते हैं और ये ज़्यादातर दरख्तों पर रहते हैं, तो ये तकरीबन बीस मीटर की ऊंचाई पर रहते हैं। लेकिन जब भी कोई प्रीडेटर, वही मतलब एनिमल इनका शिकार करना चाहे तो ये क्या करते हैं, हम आसान तरीके से ज़रा बात करते हैं। तो ये क्योंकि टहनी पर बैठे होते हैं तो ये वहाँ से छलांग लगा देते हैं। जब ये छलांग लगाते हैं ना तो ये नीचे की तरफ आहिस्ता आहिस्ता ग्लाइड करते हुए आते हैं, मतलब हवा में तैरते हुए आते हैं। और ये हेल्प करते हैं इनके पंजे जो कि वेब शेप में होते हैं, यानी ये एकदम से नीचे नहीं आते, ये हवा में तैरते हुए आते हैं। जैसा कि एक इंसान जब जहाज से छलांग लगाता है ना तो वो ज़मीन के करीब आकर पैराशूट को खोल देता है, तो वो बड़े आराम आराम से ज़मीन पर लैंड कर जाता है। इसी तरीके से ये ये ऊपर की तरफ नहीं जाते, ये हमेशा नीचे की तरफ आते हैं। और जब ये छलांग लगाकर एक टहनी से नीचे की तरफ आते हैं और ये दूसरी टहनी पर बड़े आराम से लैंड कर जाते हैं हवा में तैरते हुए, और इस मूवमेंट को हम कहते हैं पैराशूटिंग। और अब यहाँ पर अगर आप मेरी राय जानो ना तो भाई ये parachute frog है, क्योंकि ये फ्लाई तो करता ही नहीं। जैसा कि अगर आपने मूवी देखी सुपरमैन की तो वो फ्लाई करता है, वो ग्लाइड और पैराशूटिंग नहीं करता। ये फ्रॉग असल में पैराशूटिंग करता है, मतलब ये हवा में तैरता हुआ नीचे आता है। तो इस तरीके से ये parachute frog हुआ ना, क्योंकि ये नीचे से ऊपर की तरफ नहीं जाता। जब भी इसने नीचे से ऊपर की तरफ जाना हो तो ये दरख्तों को पकड़कर रेंग कर ही ऊपर जाएगा। बस ये नीचे आते हुए हवा में तैर सकता है और ये तकरीबन पचास फीट का फासला तय कर सकता है हवा में तैरते हुए। अब ये तो आप जान गए हो कि ये फ्लाई कैसे करता है। इसकी स्किन भी काफ़ी अच्छे फंक्शन परफॉर्म कर सकती है, मतलब ये है कहने का कि ये वाटर को एब्जॉर्ब भी कर सकती है और इसको डिहाइड्रेशन होने से बचा भी सकती है, और इसकी स्किन ऑक्सीजन को भी एब्जॉर्ब कर सकती है। और इसके साथ साथ कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज कर सकती है इसकी स्किन, यानी कि इसकी स्किन भी काफ़ी वेल डेवलप है। अब जैसा कि मैंने आपसे ये कहा कि ये ग्राउंड यानी ज़मीन पर बहुत कम आते हैं, तो ये आते हैं सिर्फ मेटिंग सीजन में। और वैसे भी जो फीमेल flying frog है वो दरख्तों पर अपने अंडे दे सकती है। अगर इनकी पॉपुलेशन की बात की जाए तो वो फिलहाल तो ख़तरे में नहीं है, लेकिन जिस तरीके से डिफॉरेस्टेशन हो रही है, मतलब जंगलात को काटा जा रहा है, तो इस तरीके से इनकी पॉपुलेशन भी बहुत जल्द खतरे में आ जाएगी। वैसे लोग इनको पेट के तौर पर भी रखते हैं flying frog को। डाइट में ये ज़्यादातर इंसेक्ट्स खाते हैं, मतलब कीड़े मकोड़े खाते हैं। flying frog का लाइफ स्पैन अभी तक अननोन है। और अब आखिर में अगर flying frog का ग्रुप हो, यानी कि ये ग्रुप में हो, तो इसको हम कहते हैं आर्मी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। अल्लाह हाफिज़।